हेलो साथियों, नमस्कार, मैं राजेश। दोस्तों, मैं फिर से लेकर हाजिर हूं आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही जबरदस्त Khan Sir की बहुत ही बेहतरीन संस्था KGS IAS की Test Series. आपके आने वाले एग्जाम UPPSC RO/ARO और UPPCS के लिए साथियों, ये Khan Sir की एक बेहतरीन संस्था खान ग्लोबल स्टडी का ये Test Series है साथियों। बहुत ही जबरदस्त Test Series. और ये Test Series आज की जो हमारी है केजीएस की, यह तीसरी प्रैक्टिस सेट है साथियों। सब्जेक्ट वाइज Test Series इस समय हम लोग कर रहे हैं और बीच-बीच में करंट अफेयर्स के भी करते हैं। तो आपके आने वाले एग्जाम RO/ARO और UPPCS दोनों के लिए रामबाण है साथियों। ये जो Test Series है इसमें आपको जो क्वेश्चन मिलेंगे, Indian Polity के सवाल मिलेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन के सवाल मिलेंगे यानी संविधान के सवाल मिलेंगे और गवर्नेंस के संबंधित सवाल आपको एक से बढ़कर एक बहुत ही बेहतरीन सब के सब नए सवाल और शेडो प्रश्न है। शेडो प्रश्न का मतलब ये उसी बेस पर बनाया गया है जिस बेस पर आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। तो साथियों, बहुत ही जबरदस्त प्रैक्टिस सेट है, बहुत ही बेहतरीन, एक भरोसेमंद संस्था की। तो आप लोगों से मैं निवेदन करना चाहता हूं कि आप लोग इस वीडियो को एक एक प्रश्न को देखिएगा, छोड़िएगा नहीं, क्योंकि आजकल के बच्चे हैं ना, उन्हें अच्छी चीजें नहीं पसंद आती हैं, उनकी पेशेंस कम होती जा रही है शॉर्ट वीडियो देखते देखते। तो साथियों, आपसे यही उम्मीद करते हैं कि आप लोग एक बार अपने आप को धैर्य रख के वीडियो को अंत तक देखिए और एक एक प्रश्नों पर मंथन करिए। अगर आपको इसका PDF चाहिए मेरे भाई, अगर आपको इसको PDF चाहिए तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपना लिंक दे दे रहा हूं, तो वहां पर आप जाएंगे तो आपको PDF मिल जाएगा इसका आंसर की सहित। तो साथियों, आपके लिए रामबाण साबित हो सकता है आने वाले एग्जाम किसी के लिए। ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, आपकी नॉलेज बढ़ेगी, फैक्ट कंसेप्ट सब कुछ आपका तैयार होगा ऐसी प्रैक्टिस सेट से। आप कितनी अच्छी पढ़ाई किए हैं, अगर बेहतरीन संस्थाओं का कंटेंट सॉल्व नहीं कर रहे हैं प्रैक्टिस सेट, तो आपको अंदाजा नहीं होगा कि हम कितने पानी में हैं, हमें कितनी और मेहनत करनी पड़ेगी, हम कमजोर कहाँ हैं, हमारा टॉपिक क्या अच्छा है, हम कैसे प्रश्न सॉल्व कर ले रहे हैं, कैसे नहीं कर पा रहे हैं। तो ये संबंधित जो क्वेश्चन होते हैं, ये सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो चले साथियों, हम लोग देखते हैं पहला प्रश्न। चलते हैं हम लोग देखते हैं क्या कह रहा है हमारा पहला प्रश्न वाले में देखते हैं। तो साथियों, एक से बढ़कर एक प्रश्न है यहाँ पर आपके लिए। ये जो पहले यहाँ पर क्वेश्चन देखो साथियों, कह रहा है कि केंद्र सरकार, एकदम उसी तरह से सारे के सारे प्रश्न बनाए गए हैं जिस तरह से आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। केंद्र सरकार से संबंधित आपको दो कथन दे दिया है, इन्हीं दोनों कथनों को साथियों पढ़कर आपको बताना है केंद्र सरकार से संबंधित कौन सा हमारा कथन सही है। इन दोनों कथनों में जब आप पहला कथन को पढ़ेंगे दोस्तों, तो इसमें कह रहा है भारत सरकार के विभाग कैबिनेट सचिव कैबिनेट सचिव की सलाह पर प्रधानमंत्री द्वारा बनाए जाते हैं। नहीं साथियों, ये बात गलत है। ये जो भारत सरकार के जो मंत्रालय होते हैं, विभाग होते हैं, वो प्रधानमंत्री की जो जिसे कहता है उसे ही राष्ट्रपति बनाता है, उसे ही वह मंत्रालय देता है। तो यानी प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा बनाए जाते हैं। तो ये बात गलत हो गई आपकी। जब पहला गलत होगा, एलिमिनेशन लगाएँगे, तो इसका मतलब हमारा उत्तर ये नहीं हो सकता और ये नहीं हो सकता। अभी दो बचे हैं, इन दोनों में से हमारा उत्तर कोई होगा। अगर हम दूसरा पढ़ते हैं तो प्रत्येक मंत्रालय को प्रधानमंत्री की सलाह पर भारत के राष्ट्रपति द्वारा मंत्री को सौंपा जाता है। हाँ, ये बात सही है, बिल्कुल सही कहा जैसे मैंने बताया। तो आपका विकल्प नंबर बी हो जाएगा, यानी यह ऑप्शन, ये कथन दो केवल सत्य है, ऑप्शन बी सही है। आगे हम लोग चलते हैं दूसरा वाले में। साथियों, इस दूसरे वाले कथन में आपसे पूछ रहे हैं, क्या पूछ रहे हैं कि संविधान का, भारतीय संविधान का, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत शामिल नहीं है? तो आप लोग जानते हैं साथियों, स्वतंत्रता का जो अधिकार है अनुच्छेद 19 लेकर अनुच्छेद 22 तक है। 19 में आप लोग जानते हैं अभिव्यक्ति स्वतंत्रता सहित जो है छह स्वतंत्रताएँ दी गई है। 20 में दो सिद्धि का संरक्षण दिया है। 21 में दैहिक प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता है और 22 में जो है गिरफ्तारी के मामलों में ये उसमें स्वतंत्रता दी गई है कुछ। तो यहाँ पर जो है ये तो 18 जो हो गया, ये समानता का अधिकार दिया गया है ना, 14 से लेकर 18 तक समानता का अधिकार होगा, तो ये 18 नहीं होगा। तो विकल्प नंबर बी यही आपके ये जो है स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत शामिल नहीं है, बाकी ये तीनों हैं। तो विकल्प नंबर ए आपका यही जो है उपाधियों से संबंधित है, तो यही आपका नहीं होगा, बाकी सब ये तीनों स्वतंत्रता के अधिकार से संबंधित हैं। आगे अगर हम लोग देखते हैं तीसरे वाले में, तो इस तीसरे में आपसे क्या पूछ रहे हैं, निम्नलिखित में से किस संवैधानिक संशोधन में शिक्षा का अधिकार प्रदान किया गया? बहुत लाजवाब प्रश्न, यहाँ थोड़ा सा समय देंगे तो आप बहुत कुछ सीखेंगे। तो किस संवैधानिक संशोधन में शिक्षा का अधिकार प्रदान किया गया साथियों? तो छियासीवां संविधान संशोधन। बहुत ही अच्छा सवाल है साथियों, छियासवां संविधान संशोधन सन 2002 के माध्यम से आपको ये जो है शिक्षा का अधिकार प्रदान किया गया। इसमें तीन बातें जोड़ी गई थी। एक तो साथियों अनुच्छेद 21 ए जोड़ा गया था, इसमें शिक्षा का अधिकार दिया गया था। और एक तो बात इसमें और जोड़ी गई थी अनुच्छेद जो है 45 में एक बात जोड़ी गई कि जो छह वर्ष से कम बालक है, इसमें तो ये कहा गया जो है छह से चौदह वर्ष के बच्चे को जो है शिक्षा का अधिकार होना चाहिए, तो छह से चौदह वर्ष। और इसमें कहा कि जो छह वर्ष से कम है, तो छह वर्ष से जो कम है उनको जो है शिक्षा का व्यवस्था सरकार को करना चाहिए कहा। और एक आप लोग जानते हैं अनुच्छेद इक्यावन ए में जो हमारा जो फंडामेंटल ड्यूटी है, यानी मौलिक कर्तव्य जिसे हम बोलते हैं, उसमें कहा गया कि हर माँ बाप का यह कर्तव्य होगा कि अपने छह साल से चौदह साल के बच्चों को शिक्षा अवश्य दिलाए। तो ये तीनों बातें जोड़ी गई थी ये संविधान संशोधन छियासीवा में सन 2002 में ये किया गया था, तो इसे आप लोग याद रखेंगे। आगे देखें हम लोग, चौथे में साथियों जो आपसे पूछ रहा है, अनुसूचित क्षेत्रों के संबंध में निम्नलिखित में से किसके पास यह निर्देश देने की शक्ति है कि संसद का कोई भी अधिनियम अनुसूचित क्षेत्रों पर लागू नहीं होता है? बहुत अच्छा सवाल। जानते हैं साथियों, अनुसूचित क्षेत्रों में राज्य सरकार या केंद्र सरकार का कोई भी कानून होता है, अगर वहां का राज्यपाल अगर समझे, अगर उसको लगे कि लागू नहीं होना है तो वह लागू होने से रोक सकता है। तो विकल्प नंबर आपका ये जो उत्तर होगा ये बी होगा, राज्यपाल। ये चाहे राज्य विधानमंडल का कानून हो चाहे संसद का, तो अनुसूचित क्षेत्रों में लागू होने से रोक सकता है। बहुत अच्छा, आगे देखें, ये साथियों क्या कह रहा है लोकसभा में, ये देखो बहुत अच्छा सवाल है। आप लोग जानते हैं लोकसभा लेखा अनुदान कब पारित करती है। लेखा अनुदान आप लोग को थोड़ा सा समझना पड़ेगा क्या होता है, तो आप लोग उत्तर जान जाएंगे। तो इतना तो जान लीजिए, सामान्य चर्चा जब हो जाती है तो उसकी अनुदान, अनुदान मांगों पर चर्चा से पहले, तो सामान्य चर्चा के बाद होती है। तो ये क्या होती है लेखानुदान? लेखानुदान एक तरह का साथियों सरकार का दो महीने का खर्चा चलाने के लिए जो पैसा निकालना होता है जो है संचित निधि से, वह उसका ले, उसके लिए लेखानुदान पारित करती है। क्योंकि साथियों फरवरी में बजट पेश होता है और फरवरी में बजट पेश होता है और बजट पास होते होते जो है आ जाता है मई, और सरकार के पास खर्चा रह जाता है केवल 31 मार्च तक। तो 31 मार्च के बीच और मई में जाकर पूरा कंप्लीट होता है बजट, तो इसके बीच जो है खर्चा सरकार का कैसे चलेगा, क्योंकि सरकार के पास अभी तक तो पिछला बजट केवल 31 मार्च तक था और ये बजट कंप्लीट होने में विनियोग विधेयक पारित होने में मई आ जाता है। तो इतना बीच जो दो तीन महीने गैप हो जाता है लगभग दो महीने का, तो उसी के बीच खर्चा चलाने के लिए ये लेखानुदान पारित किया जाता है। तो यही होता है। तो आप लोग समझ गए लेखानुदान क्या होता है। यह सरकार दो महीने का खर्च होता है, खास करके अप्रैल और मई के बीच वाला, तो ये बी हो जाएगा उत्तर आपका। आगे देखें, आगे साथियों छठवें में जो हमसे पूछ रहे हैं, तो निम्नलिखित में से कौन सा भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्यों का हिस्सा है? तो मौलिक कर्तव्य साथियों पूछ रहा है, फंडामेंटल ड्यूटी संविधान में ये कौन सी बात है? तो जानते हैं निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा जो है साथियों, ये तो इक्कीस में दिया है, ये तो अपना जो स्वतंत्रता का अधिकार हो गया। अस्पृश्यता उन्मूलन ये तो समानता का अधिकार हो गया साथियों, ये सत्रह में दे दिया है, अनुच्छेद सत्रह में। न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग होना चाहिए, अनुच्छेद पचास में दे दिया है, यानी ये तो डीपीएसपी है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। इसका मतलब ये तीनों तो नहीं है मौलिक कर्तव्य का हिस्सा, तो इसका मतलब विकल्प नंबर ए है, हमारे देश के समृद्ध विरासत को महत्व देना और उसे संरक्षित करना। तो विकल्प नंबर ए आप लोग जानते हैं कुल जो मौलिक कर्तव्य हैं कुल मूल संविधान में दस थी, और अभी जो मैंने बताया छियासवां संविधान संशोधन 2002 के माध्यम से जो है उसमें एक और जोड़ दिया गया ग्यारहवां, यानी इस समय कुल ग्यारह मौलिक कर्तव्य हो गए हैं।
ग्यारहवां जो है आपको शिक्षा संबंधित है, हर माँ बाप का कर्तव्य है को छह से चौदह साल के बच्चों को शिक्षा दिलाए। सातवां में देखें, सातवां में साथियों क्या है, गजब के सवाल, एक से बढ़कर एक सवाल है सारे। संविधान के निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएँ भारत सरकार अधिनियम 1935 से ली गई हैं? बहुत बेहतरीन सवाल। आप लोग जानते हैं ये समवर्ती सूची जो है साथियों, यानी समवर्ती सूची ऐसी सूची होती है जिसमें जिस समवर्ती सूची में जो विषय रख दिए जाते हैं उनमें केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों कानून बना सकती हैं। और यह लिया गया था साथियों ऑस्ट्रेलिया से, ऑस्ट्रेलिया से यह लिया गया था, तो इसका मतलब यह 1935 का अधिनियम से नहीं लिया गया है। तो आपसे पूछ रहा है कौन सा 1935 का अधिनियम से ली गई थी, सही उत्तर बताएँ। इसका मतलब दो वाला नहीं लिया गया था, इसका मतलब दो जहां जहां होगा वह उत्तर नहीं होगा। तो यहाँ दो है ये उत्तर नहीं होगा, यहाँ दो है ये उत्तर नहीं होगा, इसका मतलब इन्हीं दोनों में से कोई उत्तर होगा। और आप लोग जान गए यहाँ पर ए भी है और ए भी है और ए भी है, तो इसका मतलब विकल्प नंबर बी हो जाएगा आपका उत्तर, एक तीन चार, सातवें का आपका यही उत्तर हो जाएगा। बहुत अच्छा, बी वाला हमारा उत्तर हो जाएगा। ये सब जो है यानी एक तीन चार जो है 1935 के एक्ट से लिया गया है। आगे देखें हम लोग क्या कह रहे हैं साथियों इसमें, राष्ट्रीय आपातकाल के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो राष्ट्रीय आपातकाल के संदर्भ में आप लोग जानते हैं तीन सौ बावन में दिया गया है, तो कौन सा इसके संदर्भ में सही है, अपना सही उत्तर देना है। तो राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा पूरे देश या उसके केवल एक हिस्से पर लागू हो सकती है। राष्ट्रीय आपातकाल जब लगता है तो चाहे तो राष्ट्रीय आपात की बात, आपातकाल की बात कर रहा है, वो चाहे तो तीन सौ बावन के तहत पूरे देश में लगा सकती है, पूरे देश में लगा सकती है या पूरे देश के केवल एक हिस्से में लगा सकती है, तो ये बात सही है। दूसरा क्या है, राष्ट्रपति कैबिनेट से लिखित अनुशंसा प्राप्त करने के बाद ही राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं। यस साथियों ये भी बात सही है, लेकिन यह प्रावधान चौवालीसवां संविधान संशोधन तक नहीं था। इंदिरा गांधी जी ने ऐसा नहीं किया था। उसके बाद इंदिरा गांधी इमरजेंसी लगी, उसके बाद फिर इंदिरा गांधी चुनाव हारी, जनता पार्टी की सरकार आई, तो उन्होंने ऐसा किया कि बिना राष्ट्रपति के लिखित दे, लिखित प्रमाण पत्र देने से ये राष्ट्रीय आपातकाल नहीं लगेगा। तो यस, ये अभी ये प्रावधान है, तो विकल्प नंबर सी हो जाएगा, सी हो जाएगा आपके, यानी दोनों के दोनों सत्य हैं। आगे चले हम लोग देख रहे हैं नौ में देखें क्या है साथियों, गजब के सवाल हैं। नौ में कह रहा है भारतीय संघ की आधिकारिक भाषा ब्राह्मी लिपि में हिंदी होगी। साथियों सरासर गलत हमें कह रहा है, हमें ये जो है बहकाने की कोशिश कर रहा है। ब्राह्मी लिपि नहीं साथियों, देवनागरी लिपि में हिंदी की, हिंदी जो हमारी है वो देवनागरी लिपि में बात कर रहा है। हम लोग जो ये जो हमारी जो हिंदी लिखी है आप लोग देख रहे हैं स्क्रीन पर, यह देवनागरी है, तो इसी हिंदी की बात कर रहा है। तो देवनागरी लिपि की बात कर रहा है, ब्राह्मी लिपि नहीं थी, इसका मतलब ये गलत हो गया।
संविधान अंग्रेजी को सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों में प्राथमिक भाषा के रूप में मान्यता देती है। यस, ये सही है। आप लोग सोचेंगे क्यों देती है, क्योंकि साथियों भारत में अंग्रेजी जो है वो सब जगह चलती है। हिंदी अगर दे देगा तो साउथ वाले विरोध करने लगेंगे, नॉर्थ ईस्ट वाले विरोध करने लगेंगे, तो ये सब विरोध उत्पन्न हो जाता है। इसीलिए अंग्रेजी को दे दिया है कि सब लोग जो है इससे संतुष्ट रहे। तो विकल्प नंबर बी आपका केवल सत्य है, नौ का बी हो जाएगा। बहुत अच्छा, आगे चले हम लोग देखते हैं हमारा क्या और प्रश्न है। दसवां में हम लोग देखते हैं क्या गजब गजब के सवाल आ रहे हैं हमारे पास। एक सौ तीनवां संविधान संशोधन आप लोग जानते हैं ईडब्ल्यूएस से संबंधित है, जो गरीब सवर्ण हैं उनको 10 परसेंट आरक्षण सरकारी ये जो शिक्षण संस्थाओं और सरकारी नौकरियों में देने की बात किया था मोदी जी ने, तो वही है ईडब्ल्यूएस एक सौ तीनवां संविधान संशोधन के माध्यम से। तो यही है आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों को, यानी आर्थिक जो सवर्ण आर्थिक रूप से कमजोर हैं उनको 10 परसेंट आरक्षण व्यवस्था किया जाएगा। इसमें साथियों अनुच्छेद 15 में संशोधन करके पंद्रह सिक्स जोड़ा गया था। इसका कहने का मतलब ये है, ये कि, किसी भी सरकारी हो या प्राइवेट शिक्षण संस्था हो उसमें 10 परसेंट आरक्षण मिलना चाहिए गरीब सवर्णों को। और अनुच्छेद 16 में भी ये क्लॉज जो है सिक्स जोड़ दिया गया था, ये सोलह सिक्स यानी पंद्रह छह और सोलह छह ये जोड़कर, और ये ये तो कह रहा है कि शिक्षण संस्थाओं में आरक्षण देने के बाद, और ये सोलह का ये छठवां क्लॉज है, ये कहता है कि जो सरकारी नौकरियों में, यानी सरकारी नौकरियों में दस परसेंट आरक्षण, यानी दोनों में आरक्षण है, शिक्षण संस्थाओं सरकारी नौकरियों दोनों में, तो दोनों के दोनों बातें सही हैं। तो विकल्प नंबर सी हो जाएगा आपका, दसवें का सी हो गया। बहुत अच्छा, आगे देखते हैं हम लोग, देखें ग्यारहवां में हमसे क्या पूछा जा रहा है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो डी निम्नलिखित में से किससे संबंधित? आप लोग जानते हैं साथियों दो डी पंचायतों से संबंधित है। तो विकल्प पंचायतों में जो आरक्षण होता है वह दो डी में दिया गया है। तो विकल्प नंबर डी हो गया इसमें एससी और एसटी को जो है एक तिहाई आरक्षण होना चाहिए, विकल्प नंबर सी होना चाहिए। और महिलाओं को भी आरक्षण इसमें जो एक तिहाई है, इसका मतलब वो टोटल है, यानी एससी वाले में एससी का जितना जाएगा एससी के पास, वो अपने में से एक तिहाई महिला का आरक्षण देंगे, और जो सामान्य सीट बची है उसमें से वो लोग अपनी महिला को जो है एक तिहाई समान सीट देंगे। तो विकल्प नंबर सी हो जाएगा, यही पंचायतों में आरक्षण संबंधित है दो डी। आगे अगर हम लोग देखें बारह का, बहुत बढ़िया सवाल क्या है साथियों इसमें, निम्नलिखित में से किस संसदीय समिति से सबसे उपयुक्त रूप है। यहाँ साथियों को आपसे चार संसदीय समितियों के नाम दे दिया गया है और उनसे संबंधित एक के एक के बारे में यहाँ कुछ कथन दिया गया। इन कथनों को पढ़कर बताइए कि वो किस संसदीय समिति के बारे में बात कर रहा है। तो बहुत सारे लोग होते हैं प्रश्न को नहीं समझ पाते हैं, इसलिए आता हुआ प्रश्न को गलत कर देते हैं। तो आप लोग ध्यान दीजिए, यह करा है यह तीन वित्त संसदीय समितियों में से एक है। ऐसा कौन है हमें नहीं समझ में आया, चलो आगे पढ़ते हैं। इसकी स्थापना 1921 में मोंटफोर्ड रिफॉर्म द्वारा की गई थी। तो यस, हमें समझ में आ गया साथियों, ये किसके बारे में बात कर रहे हैं, आप, आप लोग भी समझ गए होंगे साथियों। तो ये कह रहे हैं लोक लेखा समिति के बारे में। तो लोक लेखा समिति, इसमें 22 सदस्य होते हैं, 15 सदस्य जो होते हैं साथियों यह लोकसभा से, और ये जो 7 सदस्य होते हैं ये राज्यसभा से। बिल्कुल सही। तो यह लोक लेखा समिति की बात कर रहे हैं, विकल्प नंबर ए हो जाएगा। इसी के बारे में तीनों के तीनों कथन बता रहे हैं। आगे चले, आगे चलें साथियों हम लोग देखें यहाँ पर साथियों गजब का सवाल है। तेरह वाले में क्या कर रहे हैं, चार हमें कथन दे दिए हैं, उसके संबंधित हमें कुछ उसके सामने बात लिखी हुई है, वो कौन सा मैच नहीं कर रहा है, कौन सा मिस यानी कौन कर रहा है। हाँ, संवैधानिक प्रावधान एक तरफ है, एक तरफ में स्रोत है, कौन सा संवैधानिक प्रावधान किस स्रोत से लिया गया है, और सही उत्तर दें तो जो सही है केवल उसी को बताना है, गलत वाले को नहीं बताना है। तभी मैंने चर्चा किया था, आपकी आंखों के सामने झलक रहा है कि समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया से लिया गया था, जर्मनी से नहीं। तो जर्मनी से संविधान संशोधन करने की बात की ली गई है, तो ये बात तो आपकी गलत हो गई। यानी तीसरा जो है विकल्प नहीं रहना चाहिए, क्योंकि हमसे सही पूछा है, सही पूछ लिया और तीसरा सही नहीं है, तीसरा गलत है, यानी तीन वाला विकल्प में नहीं रहना चाहिए। तो यानी ये तो पहले काट दीजिए आप, एलिमिनेट लगा दीजिए आप। और साथियों ये अवशिष्ट शक्तियां जो है ये कह रहा है कि ऑस्ट्रेलिया से लिया गया, ये भी बात, ये साथियों अवशिष्ट शक्तियां जो हैं यह कनाडा से लिया गया है, यह कनाडा से लिया गया है, तो इसका मतलब ये भी गलत हो गया। दूसरा भी, यानी जहां दो होगा वो भी उत्तर नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी हमें उत्तर अपने आप निकल कर आ गया कि हाँ हमारा उत्तर ए होगा, यानी एक और चार सही है, यानी ए वाला सही है और चार वाला बहुत सही। चौदह हम लोग देखते हैं, चौदह वाले में क्या कह रहे हैं, चौदह वाले में साथियों देखें हम लोग क्या कहा जा रहा है, इसमें क्या सवाल पूछे जा रहे हैं। थोड़ा सा देखने में बड़े होते हैं साथियों, लेकिन बड़े ही मजेदार होते हैं, आराम से सॉल्व हो जाते हैं। इसमें आपसे पूछ रहे हैं कि अखिल भारतीय न्यायिक सेवा क्षेत्र, आप लोग जानते हैं यह जो है बयालीसवां संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया था न्याय में तेजी लाने के लिए। जिस तरह से आपको सिविल सेवा जो है ये होते हैं ना कि आईएएस पीसीएस होते हैं, ऑल इंडिया सर्विस होती है, ऑल इंडिया एआईएस होता है, ऑल इंडिया सर्विस। तो उसी तरह से साथियों ये अखिल भारतीय न्यायिक सेवा क्षेत्र बनाया गया है, यानी ए आई जे एस इसी के तर्ज पर बनाया गया है।
तो ये बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत लाया गया था और इसमें कहा गया था कि कोई डीएम जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होता है, जिला न्यायाधीश, उससे कम पद का व्यक्ति इसमें शामिल नहीं होना चाहिए। किसमें? ए आई जे एस में, यानी अखिल भारतीय न्यायिक सेवा में जिला न्यायाधीश के पद से नीचे का कोई व्यक्ति नहीं होना चाहिए। ये भी बात सही है। और यहाँ पर देखो, एक बात इसमें गलत लिख दी है, कह रहा है कि ए आई जे एस बनाने के लिए राज्यसभा द्वारा उपस्थित और मतदान करने वालों कम से कम एक तिहाई सदस्यों का समर्थित प्रस्ताव पारित किया जाना चाहिए। साथियों, यही थोड़ी सी गलती किया है, एक तिहाई नहीं, यहाँ दो तिहाई होता है। तो इसका मतलब ये तीसरा वाला गलत हो गया, तो एक दो केवल सही है, यानी विकल्प नंबर आपका ए सत्य है केवल। बहुत अच्छा, आगे चलते हम लोग देखते हैं पंद्रह में। यहाँ पंद्रह में आपसे क्या पूछ रहे हैं, केंद्रीय सतर्कता आयोग संदर्भ में संबंधित। साथियों, भ्रष्टाचार रोकने के लिए एक कानून बनाया गया था। साथियों, एक संस्था है भारत में, यह केंद्र की संस्था है केंद्रीय सतर्कता आयोग, आप लोग जानते हैं, जिसे इंग्लिश में हम लोग सीबीसी शॉर्टकट में बोलते हैं, सीबीसी। उन्नीस सौ चौसठ में ये बनाया गया था संथानम समिति की सिफारिश पर, और ये भ्रष्टाचार विरोधी कानून है, भ्रष्टाचार से संबंधित ये काम करती है। यहाँ पर साथियों कह रहा है कि इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। जी बिल्कुल सही की जाती है। एक मिनट, तो इसमें आपसे कह रहा है राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, यस ये तो बात सही है, लेकिन आपसे कह रहा है कौन सा सही नहीं है, जो गलत है उसके बारे में बताता है। तो यहाँ क्या बोला इन्होंने, राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, सही है। कह रहा है इसका कार्यकाल पांच वर्ष होता है। साथियों यही बात यहाँ पर थोड़ी सी गलती इन्होंने कर दिया, पांच साल इसका कार्यकाल नहीं होता है साथियों, जो सीबीसी का कार्यकाल होता है साथियों यह चार साल होता है। तो यहाँ पर ये गलती कर दिया इन्होंने, पांच साल जगह पर सीबीसी कार्यकाल चार साल होता है। तो इसका मतलब गलत पूछा है तो गलत केवल बी है आपका, उत्तर आपका बी हो जाएगा और बाकी सब इससे संबंधित सही है, इसको देख लीजिएगा। तो जो गलती देता है साथियों, जो भी ऐसा प्रश्न देता है हाँ फलाना कौन सा सही नहीं है, तो आप लोग को आए या नहीं आए सारे विकल्प पढ़ा करिए, आप लोगों को मिल जाएगा कि वही गलती करता है जो चीजें प्रचलित में होती हैं, जो फेमस चीजें होती हैं। जैसे यहाँ से ये तो सब जानते हैं सीबीसी चार साल का होता है, तो यहाँ पांच दे दिया तो आप लोग पकड़ लेंगे, बाकी सब आप जानते हैं नहीं जानते हैं छोड़िए, आपको उत्तर मिल गया। यहाँ देखें हम लोग सोलह में, तो सोलह में क्या है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का कार्य नहीं है? तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का कार्य कौन कौन सा नहीं है साथियों, मतलब कौन सा नहीं है उसे बताना है, जो है यानी तीन है एक नहीं है तो उसी को बताना है। आप लोग जानते हैं मानवाधिकार के मामले में न्यायालय में जो लंबित मामले यानी पेंडिंग मामले पड़े हैं तो किसी भी न्यायालय में तो उल्लंघन के मामले में संबंधित कार्रवाई में हस्तक्षेप करना, तो यहाँ पर साथियों ये तो न्यायालय में लंबित किसी भी मानवाधिकार उल्लंघन के मामले में संबंधित कार्रवाई में हस्तक्षेप करना, यस ये तो हो सकता है, सही है, लेकिन ये उत्तर नहीं हो क्योंकि हमसे गलत पूछा है। कैदियों के मानवाधिकारों की रक्षा करना, जी ये भी काम है मानवाधिकार का। किसी भी मानवाधिकार उल्लंघन पीड़ित को वित्तीय मुआवजा प्रदान करना, नहीं साथियों, यह केवल सिफारिश कर सकती है, उसे वित्तीय मुआवजा नहीं दिला सकती। वित्तीय मुआवजा ये मतलब देने का काम नहीं करती है, केवल सिफारिश करते सकती है सरकार। विकल्प नंबर सी ही गलत हो जाएगा क्योंकि इसका काम मुआवजा देने का नहीं है। आगे देखें हम लोग, यानी ये सब सही है, ये सी वाला सही नहीं था। सत्रह में हम लोग अगर देखें तो सत्रह में हमसे क्या पूछ रहे हैं, मुख्य सूचना आयुक्त, मुख्य सूचना आयुक्त और अन्य सूचना आयुक्तों को उनके पद से कौन हटा सकता है। तो जानते हैं मुख्य सूचना आयुक्त हो या उनके अन्य आयुक्त हो, उनको हटाना होता है तो पहले सुप्रीम कोर्ट जांच करता है। अगर जांच में ये सही पाए जाते हैं तो राष्ट्रपति उनके पद से उनको हटा देते हैं। तो विकल्प नंबर सी सही है सत्रह वाले का। आगे हम लोग देखें अठारह वाले में क्या हो रहा है, तो साथियों आप लोग जानते हैं सीबीआई, सीबीआई साथियों आप लोग जानते हैं इसकी इसकी चर्चा संविधान में नहीं की गई है, लेकिन इसे जो है एक कानून के तहत इसे बनाया गया है। तो साथियों आप लोग जानते हैं तो ये क्या है, सीबीआई अपनी शक्तियां दिल्ली विशेष पुलिस यानी जो दिल्ली पुलिस है विशेष पुलिस, उसके अधिनियम उन्नीस सौ चौसठ से प्राप्त करती है। इसके पास जो शक्ति है वह इसी से शक्ति प्राप्त करती है सीबीआई। यस ये तो बात सही है, लेकिन अभी हमें गलत नहीं मिला क्योंकि हमें गलत बताना है कौन सा सीबीआई से संबंधित नहीं है। तो कह रहा है यह एक संवैधानिक निकाय है। साथियों गलत, मैंने पहले आपसे बताया था संविधान में इसकी चर्चा नहीं है, इसे बनाया गया था उन्नीस सौ चौसठ के ये जो शक्ति है उसके तहत इसको दिया गया है। तो यह संविधान में इसकी चर्चा नहीं है। संवैधानिक निकाय का मतलब यह होता है जिसकी संविधान में चर्चा की गई हो, इसकी संविधान में कोई चर्चा नहीं है, तो यह गैर संवैधानिक है। तो विकल्प नंबर बी हो जाएगा आपका, विकल्प नंबर बी यही सही नहीं है, बाकी सब सही है। आगे देखें उन्नीस में निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का कार्य नहीं है। ध्यान दीजिएगा, यहां पर जरूर ध्यान दिया करिए, कौन सा राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का कार्य नहीं है। तो यहां पर देखिए क्या कार्य नहीं है, तो अनुसूचित जातियों के संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करना, जी ये तो कार्य है। और अनुसूचित जातियों के हितों का उल्लंघन करने वाले किसी भी मामले की जांच करना, जी ये भी काम है इसका, ये भी सही है, यानी ये भी सही है, ये भी सही है, हमें अभी गलत ढूंढना है, कौन गलत है उसको बताना है। यानी अनुसूचित जातियों की सुरक्षा के संबंध में प्रधानमंत्री को एक रिपोर्ट प्रस्तुत करना, तो जी यही काम इसका नहीं है, तो विकल्प नंबर सी आपका यही उत्तर हो जाएगा। क्योंकि साथियों यह प्रधानमंत्री को यहाँ रिपोर्ट कार्ड करने से संबंधित नहीं है, भेदभाव सुरक्षा यदि कानून से लगता है तो उसको जो है ये जो है प्रधानमंत्री को ये रिपोर्ट नहीं है, राष्ट्रपति को रिपोर्ट करने संबंधित होता है। तो यह बात गलत हो गई, विकल्प नंबर सी ही आपका गलत है 19 वाले का। तो आगे देखें हम लोग, इसकी चर्चा 338 में दिया गया है। आगे देखें 20 में क्या कह रहे हैं, बहुत ही बढ़िया सवाल है यहाँ पर। निम्नलिखित में से कौन संवैधानिक निकाय है? फिर वही बात मैंने अभी आपको बताया, संवैधानिक निकाय वही होते हैं जिनकी संविधान में चर्चा होती है, जिनकी संविधान चर्चा नहीं होती है वो गैर संवैधानिक निकाय होते हैं। तो बाल अधिकार संरक्षण आयोग ये नहीं है, संविधान में इसकी चर्चा नहीं है। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग है, यस। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग भी नहीं है, और राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग है जी। तो यानी दो और चार, दो और चार जो है इन्हीं की चर्चा है संविधान में, विकल्प नंबर बी हो जाएगा आपका, यही है। तो आप लोग को जानते हैं संविधान में इन्हीं की चर्चा है, और जो संविधान में जिनकी चर्चा होती है उन्हें हम लोग संवैधानिक निकाय बोलते हैं। बहुत अच्छा, आगे देखें हम लोग 21 में क्या है, 21 में देखते हैं क्या है हमारा। चुनाव आयोग के संदर्भ में कौन सा सही नहीं है? तो बहुत बढ़िया, कौन सा सही नहीं है उसे ही बताना है। आप लोग जानते हैं चुनाव आयोग क्या काम करता है, लोकसभा, विधानसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति जैसे चुनाव करवाता है, यस बिल्कुल सही है। राजनीतिक राजनीतिक दलों को मान्यता देता है, उनको चुनाव चिन्ह देता है, वोटर लिस्ट तैयार करता है, जी ये सब काम करता है। अपनी विवेकाधीन शक्तियों का प्रयोग करके संसद के किसी सदस्य के डिस्क्वालीफाइड पर निर्णय लेता है, यानी अयोग्यता पर निर्णय लेता है। साथियों यह काम जो है पीठासीन अधिकारी का होता है, जैसे लोकसभा में उनके जो लोकसभा अध्यक्ष होते हैं उनका होता है, विधानसभा अध्यक्ष जो होते हैं उनका होता है। यह काम जो है किसको डिस्क्वालीफाइड करने योग्य कौन सा है कौन सा नहीं है, यह काम जो है चुनाव आयोग का नहीं है। तो विकल्प नंबर सी ही गलत हो जाएगा आपका, और बाकी सब सही हैं लोग ये चुनाव आयोग से संबंध में। आगे देखें हम लोग 22 में क्या है, 22 में साथियों आपसे कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं 22 वाले में, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो कौन सा सुमेलित नहीं है साथियों, तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे 317 में जो आपसे बात पूछी जा रही है, तो 317 में लोक सेवा आयोग के सदस्यों की बर्खास्तगी है, या तो आप लोग जानते हैं लोक सेवा आयोग के सदस्यों को बर्खास्त करना। 320 में लोक सेवा आयोग के कार्य क्या है ये दिया है। 316 में राज्य लोक सेवा आयोग सदस्यों की नियुक्ति और कार्यकाल संबंधित प्रावधान है, ये सब तो सही है अपनी जगह पे आप लोग जानते हैं। तो इसका मतलब ये सब सही है, गलत यही हो जाएगा। आंख मूंद कर हम लोग लगा सकते हैं, आता हो या नहीं आता हो, क्योंकि ये तीन हम कंफर्म है, तो सीधा मतलब यही गलत होगा। यह अनुच्छेद 313 कह रहा है राज्य संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान करना होता है। तो साथियों यहाँ पर यही बात यहाँ पर गलत कर दिया, तो जो 312 में ये बातें दी गई है, 313 में नहीं। तो लोक सेवा संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का जो प्रावधान करता है ये 312 में है अनुच्छेद।
तो यही गलत था, इसको हमने बता दिया। अब हम लोग अगर आगे वाले देखते हैं इसमें तेईस में, तो तेईस में देखते हैं एक अच्छा सवाल यहाँ पर दिया है हम लोगों को, बहुत ही समझदारी से करना है, बहुत ही सरल है लेकिन बहुत ही लोगों को कंफ्यूज करता है, ऐसे सवाल कम लोग कर पाते हैं। तो देखेंगे क्या दिया है इसमें, तो ध्यान से देखिएगा। बीटो चार प्रकार के होते हैं, आप लोग जानते हैं, अत्यांतिक बीटो जिसे हम लोग एब्सोल्यूट बीटो कहते हैं, विशेषित बीटो, निलंबनकारी बीटो यानी सस्पेंशन बीटो, पॉकेट बीटो। तो पॉकेट बीटो खूब आप लोगों को अच्छे से पता होगा कि एक बार यह उन्नीस सौ पचासी में ज्ञानी जैल सिंह कार्यकाल में हुआ था। वो अपने यानी उसे जेब में रख लेना, पॉकेट का मतलब जेब होता है, उसे अपने जेब में रख लेना, ना तो अपनी सहमति देना ना तो असहमति देना। तो इसका मतलब यह क्या हो गया, तो बिल को न तो अनुमोदन करना और न ही अस्वीकृत करना और न ही वापस करना, यस यही बात है। तो पॉकेट बीटो से संबंधित यहाँ पर आप लोग अब समझ गए होंगे कि पॉकेट बीटो संबंधित क्या होता है, यानी कोई भी डिसीजन न देना। एक चार वाला एक पर चला गया, तो यानी इसका मतलब आप लोगों को पता चल गया होगा, या तो उत्तर आपका ये होगा या तो ये होगा, क्योंकि डी पर एक यही दोनों पर है। अब देख लेंगे आप लोग अत्यांतिक veto, absolute veto. Absolute veto क्या होता है, जिसे जो है खत्म न, जिस बीटो का अगर प्रधान ये राष्ट्रपति ने एब्सोल्यूट बीटो का प्रयोग कर दिया, यानी वो खत्म नहीं होगा, वो विधेयक रद्द हो जाएगा, यानी विधेयक पर सहमति रोक देना, ये हो जाता है। ये तो हो गया, यानी ए वाला चार पे जाएगा, तो ए वाला चार पे कहाँ है, वो यहाँ पर है। अब हमें उत्तर आसानी से पता लग गया कि हाँ हमारा उत्तर यही होना चाहिए, कम नॉलेज में हमने उत्तर को प्राप्त कर लिया। सॉरी सॉरी सॉरी, ये दोनों में चार चार है, तो ये वाला तो यहाँ पर भी है, तो ये नहीं होगा क्योंकि ये हमने अभी अभी नहीं मिला, क्योंकि इसमें भी चार है इसमें भी चार है। और जो है निलंबनकारी जो है बीटो, ये विशेषित बीटो, तो विशेषित विशेषित बीटो जो होता है साथियों, यानी विशेष बहुमत से जिसे खत्म किया जा सके वो विशेषित बीटो बीटो होता है, यानी ये वाला इस पर चला आएगा, तो यानी सी वाला तीन पर, तो कुल मिलाकर हमारा उत्तर ये हो जाएगा। अब बचा है एक हमारा निलंबनकारी, जिसे साधारण बीटो से खत्म किया जा सके, तो वो जो होता है वो ये निलंबनकारी बीटो होता है, ये वाला। तो हमारा बी आंसर हो गया। आगे अगर हम लोग देखें तेईस में हमारा क्या है, चौबीस में, तो यहाँ चौबीस वाले में जो हमारा जो यहाँ पूछी जा रही है बात, राष्ट्रपति चुनाव सीधे जनता द्वारा नहीं बल्कि निर्वाचक मंडल के द्वारा किया जाता है। भाई इतना तो हम जानते हैं, इतना इसने भी बता दिया। आपसे जो जानना चाह रहा है कि जिसमें शामिल हैं, यानी राष्ट्रपति के चुनाव में कौन कौन शामिल होता है, आप लोग जानते हैं जनता चुनाव नहीं दे डालती है वोट राष्ट्रपति के लिए, बल्कि जनता जिसे चुनकर भेजते हैं, जनता के प्रतिनिधि इसमें वोट डालते हैं राष्ट्रपति के लिए। तो कौन डालते हैं? संसद के दोनों सदस्य के निर्वाचित सदस्य, इसमें ध्यान दीजिए, यानी राज्यसभा लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, निर्वाचित का मतलब जिसे चुना गया है, बहुत से लोग मनोनीत होते हैं, मनोनीत वाले वोट नहीं डाल सकते, तो यानी ये बात सही है। राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, तो साथियों, राज्य विधानसभाओं यानी जो आपके विधायक होते हैं, जो चुने गए हैं, वो इसमें वोट डालते हैं और जो दिल्ली और पुदुच्चेरी, अभी तो जम्मू कश्मीर नहीं है, यहाँ पर विधानसभा है तो यहाँ के भी विधायक वोट डालते हैं जो निर्वाचित हुए हैं। तो यानी तीनों जो है, ये राष्ट्रपति के लिए वोट डालते हैं। सी हो जाएगा उत्तर आपका। आगे देखें हम लोग पच्चीस वाले में। पच्चीस वाले में आपसे पूछा रहा है, निम्नलिखित में से किस राजनीतिक वैज्ञानिक ने भारतीय संविधान को पूर्णतः संघीय कहा है? तो किस राजनीतिक वैज्ञानिक राजनीतिक वैज्ञानिक अजीब सा नाम है, यानी राजनीति की डोर कहाँ जाएगी इसको जो समझने वाला होता है उसे हम लोग एक टेक्निकल भाषा में बोल देते हैं। तो राजनीतिक वैज्ञानिक भारतीय संविधान को पूर्णतः संघीय यानी कंप्लीटली फेडरल कहा है, जबकि अपना भारतीय संविधान अपना जो है भारत का जो पूरी तरीके से संघीय नहीं है, इसमें दोनों का मिक्सिंग है। तो भारत को किसने कहा कि यह पूर्णतः संघीय है, ये वाला मैटर में। तो साथियों आपके सामने चार नाम दिए हैं, Granville Austin, Paul Epley, Ivor Jennings और मॉरिसस जॉन्स। तो पॉल एप्पली जो है साथियों, यह जो है भारत को पूरा जो है कंप्लीट तरीके से संघीय बताया है, विकल्प नंबर बी हो जाएगा। आगे देखें हम लोग 26 में साथियों एक गजब का सवाल आया है आपके सामने। ऐसे ही सवाल साथियों बिल्कुल पूछे जाते हैं, थोड़ी थोड़ी कमियाँ कहीं निकाल देगा तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, उसे गलत करके चले आते हैं। तो यहाँ पर जो लिखा है कि कौन सा अधिकार भारतीय स्वतंत्रता के अनुच्छेद 19 के तहत नहीं है, तो साथियों आप लोग जानते हैं उन्नीस सन ये आर्टिकल 19, आर्टिकल 19 और क्लास वन में कुल छह जो है उप क्लास दिए गए हैं। तो जो है इसमें जो है ए बी सी डी यानी क ख ग घ जो भी आप कर सकते हैं, A B C D E F जो है छह कुल है इस समय। तो इसमें आप लोग जानते हैं बोलने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, इसमें सहकारी समितियों की स्वतंत्रता है, पूरे भारत में कहीं भी घूमने टहलने और इसकी भी स्वतंत्रता है, कोई भी व्यवसाय करने की स्वतंत्रता है। तो यानी चारों हो जाएँगे, विकल्प नंबर डी हो जाएगा आपका सही है। 19 के तहत सभी के सभी हैं। ये जो है छब्बीसवां का आपका उत्तर ये डी हो जाएगा। बहुत अच्छा, आगे चले हम लोग 27 का देख लें। 27 वाले में हमसे क्या पूछा जा रहा है साथियों, गजब का सवाल है। आधिकारिक भाषाओं, आधिकारिक भाषा का मतलब साथियों ऑफिशियली भाषा की बात कर रहा है। इंग्लिश अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर लिखा भी है ऑफिशियल भाषा, यानी जो है हम लोग कामकाज में जिसे यूज़ करते हैं। तो आधिकारिक भाषाओं के संदर्भ में कौन सा कथन सही है, तो आप लोग यहाँ ज़रूर देखा करिए, ये सही है कि पूछ रहा है कि सही नहीं है कि पूछ रहा है। तो कौन सा सही है, तो दोनों कथनों को पढ़ेंगे आप लोग।
तो आपको पता चलेगा कौन सा सही है। तो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची भारत की आधिकारिक भाषाओं को सूचीबद्ध करती है। आप लोग जानते हैं साथियों, भारत के संविधान में जो आठवीं अनुसूची है उसमें जिन भाषाओं को मान्यता प्राप्त हो जाती है उसे जो संविधान द्वारा मान्यता प्राप्त होती है उसे संविधान के आठवीं अनुसूची में रख देते हैं। तो मूल संविधान में चौदह भाषाएँ थी आठवीं अनुसूची में, लेकिन तीन बार संशोधन करके जो है इसमें जो है इस समय बाईस भाषाओं को रख दिया गया है। तो आप लोग एक बार ज़रूर देखिएगा, जो इक्कीसवां संविधान संशोधन के माध्यम से सिंधी जोड़ दिया गया था और फिर इकहत्तरवां संविधान संशोधन के माध्यम से साथियों जोड़ दिया गया था कौमीने यानी कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली, इसे कमीने पढ़ते हैं। और फिर इक्यानवेवां संविधान संशोधन के माध्यम से बदमाश जोड़ दिया गया था, यानी बोडो, डोंगरी, मैथिली और एक और एक जो सिंधली यस से नाम था उनका, तो वो जोड़ दिया गया था। तो यही चार ये सब जोड़कर बनाए गए। तो फ़िलहाल यहाँ दोनों के कथन यहाँ का ये तो बात सही मैंने आपको एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बता दिया। तो पहला वाला तो आपको सही है और ये दूसरा कह रहा है आधिकारिक भाषाओं में किसी भी भाषा को शामिल करने के लिए कोई निश्चित मापदंड नहीं है। यस, ये सरकार के ऊपर डिपेंड करता है। तो फ़िलहाल दोनों के सही है आपका सत्ताईस का उत्तर आपका सी हो जाएगा। तो सत्ताईस का उत्तर आपका सी हो गया, बहुत अच्छा। आप लोग आप लोग चलते हैं अगले प्रश्न पर, देखते हैं क्या कह रहा है हमारा अट्ठाईस वाला। अट्ठाईस वाले में हमसे क्या पूछा जा रहा है, तो संपत्ति के अधिकार के संदर्भ में कौन सा कथन सही है, उसे अपने कथनों को पढ़कर सही उत्तर दे। यह विधायी कार्रवाई के विरुद्ध निजी संपत्ति की रक्षा करते हैं। तो निजी संपत्ति की रक्षा करते हैं, यस, ये बात तो बिल्कुल सही है। यह किसी भी अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक शैक्षणिक संस्थान की संपत्ति राज्य द्वारा अधिग्रहण नहीं की जा सकती। तो ये साथियों ऐसा कोई प्रावधान नहीं है, की भी जा सकती है जैसा कि उसमें प्रावधान है। तो ये दूसरा वाला ये गलत हो गया, आपका उत्तर केवल बी हो जाएगा। ये जो है ये सॉरी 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 यहाँ पर साथियों यह राज्य विधायी कार्रवाई के विरुद्ध निजी संपत्ति की रक्षा करता है, नहीं ये भी गलत होगा। तो इसमें दोनों के दोनों गलत हो जाएँगे। तो यहाँ पर जो उत्तर होगा सी हो जाएगा, न तो एक न ही दो, दोनों गलत होंगे यहाँ पर, क्योंकि यह निजी संपत्ति की रक्षा नहीं करता है, वह जो है संपत्ति के एक तरह से मौलिक अधिकार हटा दिया गया ना चौवालीसवां संविधान संशोधन के माध्यम से, उसे कानूनी अधिकार दे दिया गया। तो आगे चले हम लोग उनतीस में। तो उनतीस वाले में हमें क्या पूछ रहे हैं, मौलिक अधिकार केवल नागरिकों को उपलब्ध है। तो कौन सा मौलिक अधिकार केवल नागरिकों को उपलब्ध है, विदेशियों को नहीं? तो साथियों आप लोग जल्दी से जान लीजिए, यहाँ पर साथियों अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद उनतीस और अनुच्छेद तीस, ये जो अनुच्छेद है इतना विदेशियों को प्राप्त नहीं है और बाकी जो है नागरिकों विदेशियों को दोनों को है। तो यहाँ पर आप लोग जान गए कि साथियों जो है बोलने के अधिकार, अभिव्यक्ति के अधिकार विदेशियों को नहीं दिया गया है, ये नहीं दिया गया है उनको, और ये तो नहीं दिया गया है, और दो वाला दिया गया है, यानी जिस तरह से कानून के कानून जो हमारे पर लागू होगा वही उनके पर भी लागू होगा, कानून के सहज समानता, तो ये दिया गया है, ये नहीं। तो यानी कौन सा नहीं है, तो कौन सा नहीं है, तो चार विकल्प में होना चाहिए, तो इसमें चार है, तो हमें पता लग गया, हाँ उत्तर डी वाला हो गया, उनतीस का डी होगा, हमें आसानी से पता लग गया, क्योंकि बोलने का अधिकार विदेशियों को नहीं दिया गया, कुछ भी हमारी आपकी तरह आकर बोल दें या ये सब कर लें तो ये नहीं है। तो हमें उत्तर पता लग गया इसी से ही, क्योंकि चार नहीं है तो चार विकल्प में होना चाहिए। तो इसका मतलब एक, तीन और चार, ये धर्म जाति के आधार पर उनके साथ भेदभाव किया जा सकता है क्योंकि वो विदेशी हैं, और ये हो गया। और सांस्कृतिक शैक्षणिक अधिकार भी उसको नहीं दिया गया है, केवल ये दो वाला उनको मिला है बस। आगे देखें तो साथियों हम लोग क्वेश्चन नंबर अगर तीस वाला देखें तो इसमें क्या पूछ रहे हैं, करें कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस प्रकार की समानताओं का उल्लेख किया गया है। तो आप लोग जानते हैं तीन प्रकार का न्याय है, सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक। सामाजिक, राजनैतिक, ये तो न्याय की बात कर रहे हैं, यहाँ अवसर की समानता दो है साथियों, अवसर की समानता प्रतिष्ठा की और प्रतिष्ठा और अवसर की समानता, दो प्रकार की समानता की बात किया गया है। तो यहाँ जो तीन है आपका उत्तर यही होगा, विकल्प नंबर सी हो जाएगा, क्योंकि अवसर और प्रतिष्ठा की समानता दिया है तो प्रतिष्ठा तो नहीं है, अवसर है तो यही दिया है, और ये सब तो जो है न्याय की बात किया गया, तो विकल्प सी आपका उत्तर होगा। कौन सा सही है तो यही सही है। तो आगे देखें हम लोग इकतीस वाले में साथियों, ये तो अभी प्रश्न हम लोगों के पास आया था, फिर दे दिया है वही आठवीं अनुसूची वाला, इसको हम लोग अभी बहुत अच्छे से देखे हैं कि हाँ इसमें दो दोनों संबंधित ये कथन सही है, इसके जो है ये सी वाला उत्तर था, ये फिर रिपीट हो गया है। बत्तीस वाला अगर देखें हम लोग, अनुच्छेद उन्नीस के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, तो कौन सा सही है इसमें, तो आप लोग जानते हैं अनुच्छेद उन्नीस यह प्रत्येक नागरिक को पूरे भारत में स्वतंत्र रूप से घूमने का अधिकार देता है। यस, आप लोग जानते हैं जो अभी मैंने छह अधिकार बताए थे उन्हीं में से एक है। और अनुसूचित जनजाति के ये इसके तहत अनुसूचित जनजाति के हितों की रक्षा के लिए लोगों की स्वतंत्रता को प्रतिबंधित किया जा सकता है। यस, यानी जहां बहुत जनजाति वाले क्षेत्र होते हैं वहां पर आपको जाने से रिस्ट्रिक्शन लगाया जा सकता है, उनके जो है कल्चर और उनके जो है रहन सहन इत्यादि को कोई खतरा न पहुंचे, तो इसलिए तो दोनों बातें सही है। रिस्ट्रिक्शन भी लगाया जा सकता है कोई ऐसे मतलब कंडीशन में कि किसी को खतरा न पहुंचे, जो खास करके आदिवासियों का जो कल्चर वगैरह होता है वहां। तो बत्तीस का हमारा उत्तर सी हो जाएगा। तैंतीस में देखें तो जनजाति सलाहकार से संबंधित है, जनजातियों के उत्थान की बात हमेशा ये करता है, उनके कल्याण की बात करता है। जनजाति सलाहकार परिषद के बारे में कह रहा है कि जनजाति सलाहकार परिषद में कुल तीन तीस सदस्य होते हैं। तो साथियों ये जो एक विकल्प दिया है और दूसरा कह रहा है कि तीन चौथाई सदस्य राज्य की विधान सभा की अनुसूचित जनजातियों के प्रतिनिधि होने चाहिए। तो साथियों यहाँ पर ये थोड़ी सी गलती किया है, बीस सदस्य होते हैं, तीस नहीं, बीस सदस्य होते हैं यह जनजाति परिषद सलाहकार परिषद में, और इसमें तीन चौथाई सदस्य राज्य की विधानसभा के अनुसूचित जनजाति से प्रतिनिधित्व होने चाहिए। तो यस, इसका मतलब बीस में से एक तीन चौथाई आप कर लीजिए तो उतना राज्यों की विधानसभाओं के अनुसूचित प्रतिनिधित्व होना चाहिए। तो इसका मतलब ये गलत हो गया आपका, केवल दो सही है, तो यानी विकल्प नंबर डी हो जाएगा आपका तैंतीस का डी। आगे देखें हम लोग चौंतीस वाला, चौंतीस वाले में क्या पूछ रहे हैं, अनुसूचित क्षेत्रों के संबंध में कौन सा कथन सही है। तो इन दोनों कथनों को पढ़िए, बताइए हमारा कौन सा सही है अनुसूचित क्षेत्र के यानी शेड्यूल एरिया के बारे में। यहाँ पर लिखा भी है शेड्यूल एरिया, इसके बारे में। तो संविधान की पांचवी अनुसूची क्षेत्रों की अनुसूचित जनजातियों प्रशासन के नियंत्रण से संबंधित है। यस साथियों, इसमें सिर्फ जो है ये बात सही है। और आप लोग को एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बता दें, पांचवी अनुसूची में ये सिर्फ नहीं है, आप लोग जानते हैं मिजोरम, मिजोरम हो गया और असम हो गया, मेघालय हो गया, त्रिपुरा हो गया। एक दो तीन चार, ये चार शामिल नहीं है, ये चार छठवीं अनुसूची में है और बाकी सब पांचवी में। तो ये बात सही है। राज्यपाल को किसी भी क्षेत्र में अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार है। साथियों ये बात गलत है। राज्यपाल जो होता है अपने एरिया में संसद राज्य विधानमंडल के कानून जो है और जनजातियों के हितों के लिए लागू होने से रोक सकता है, लेकिन यह काम राष्ट्रपति का है। अनुसूचित क्षेत्रों को मतलब किसी भी किसी भी कर दिया तो यही गलती किया ना, यानी किसी भी क्षेत्र को घोषित करना है यह काम राष्ट्रपति का है भाई, राज्यपाल तो सिर्फ अपने क्षेत्रों के लिए होता है ना। तो ये वाला आपका गलत हो गया, केवल एक सही है, विकल्प नंबर ए चौंतीस का आपका उत्तर जो होना चाहिए वो ए हो गया। आगे हम लोग देखें अगर ये पैंतीस वाले में छठवीं अनुसूची, वही जो भी मैंने बात किया था कि छठवीं अनुसूची के स्वायत्त जिलों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो राष्ट्रपति के पास स्वशासित ज़िले स्थापित करने की शक्ति है, साथियों उल्टा दे दिया। वही बात जो है, स्वशासित ज़िले जो स्थापित किए वाले जो बात होती है, वो राज्यपाल के अंडर में आता है, राष्ट्रपति में नहीं तो ये गलत हो गया। तो प्रत्येक स्वायत्त ज़िले के लिए एक जिला परिषद होगी जिसमें 20 सदस्य होंगे। तो जी, साथियों ये बात सही है तो आपका उत्तर जो होता है ये नहीं, ये 20 सदस्य कहाँ होंगे? प्रत्येक स्वायत्त ज़िले में एक जिला परिषद होगी जिसमें 20 स्वायत्त होंगे। 20 नहीं साथियों, यह जो है इसमें होते हैं 30 सदस्य होते हैं। यह 30 सदस्य होते हैं 26 को निर्वाचित किया जाता है और चार को जो है मनोनीत किया जाता है। तो ये गलत हो गया आपका उत्तर, आपका जो होगा तो केवल एक होगा, विकल्प नंबर बी हो जाएगा जो है ये कहाँ, तो दोनों गलत हो गए भाई। अच्छा ऊपर वाला पहले से ही गलत था, हाँ तो आपका सी हो जाएगा उत्तर, न तो एक सही है ना तो दो सही है, दोनों गलत। तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन से संबंधित सवाल है छत्तीसवां। तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम से संबंधित आप लोग जानते हैं पंचायती राज संस्थाओं को चुनाव में भाग लेने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो सीधी सी बात, आपको बीडीसी प्रधानी लड़ना है तो आपकी उम्र 21 साल होनी चाहिए। अगला देखें, सैंतीस में क्या कह रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के तहत राज्य की सूची के घटक हैं? तो सातवीं अनुसूची में संधि जानते हैं राज्य सूची, केंद्र सम, सूची, समवर्ती सूची संबंधित दिए गए हैं, तो जो है उसी से संबंधित दिया गया है उसमें। तो शिक्षा साथियों सातवीं अनुसूची के तहत राज्य सूची के घटक कौन है? तो राज्य सूची के घटक आप लोग जानते हैं शिक्षा का, शिक्षा जो है राज्य सूची में है, यानी शिक्षा पर केंद्र सरकार भी कानून बना सकती है, राज्य सरकार पर भी। तो ये राज्य सूची का विषय हो गया। सार्वजनिक स्वास्थ्य हो, ये जो यहाँ पर कह रहा है सातवीं अनुसूची के तहत राज्य सूची के घटक हैं, तो राज्य सूची के घटक यहाँ पर कौन कौन से, एक तो शिक्षा हो गया और दूसरा तो हमारा शिक्षा, शिक्षा तो साथियों नहीं, गलत बात में कंफ्यूज हो गया, ये शिक्षा तो मैं बोल सही रहा हूँ, लिख रहा था, शिक्षा तो समवर्ती सूची का विषय है, शिक्षा तो समवर्ती सूची का विषय है, तो इसका मतलब राज्य केवल पूछा है ना, तो ये नहीं होगा। तब केवल राज्य की बात किया गया है, सार्वजनिक व्यवस्था यानी पब्लिक मैनेजमेंट कैसे करना है, सामाजिक सुरक्षा, सामाजिक व्यवस्था संबंधित, मत्स्य पालन, सार्वजनिक स्वास्थ्य, ये तीनों जो है ये राज्य सूची के विषय है, तो यानी विकल्प नंबर डी हो जाएगा आपका, ये डी। अगर इसका इंग्लिश वर्जन देखना चाहेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर, एजुकेशन तो समवर्ती सूची का हो गया, पब्लिक ऑर्डर, फिशर, ये मत्स्य पालन और ये जो है पब्लिक हेल्थ, फिशरीज, ये तीनों जो है आपके राज्य सूची विषय संबंधित।
तो अड़तीस वाला अगर हम लोग देखें तो अड़तीस वाले में क्या पूछ रहे हैं? भारतीय संविधान निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद कुछ मामलों में काम, शिक्षा और सार्वजनिक सहायता के अधिकार से संबंधित है? तो साथियों, ये बात दिया गया है अनुच्छेद इकतालीस में। बहुत अच्छा सवाल है। तो इसी में काम, शिक्षा, सार्वजनिक सहायता संबंधित ये अधिकार जो है इसमें दिया गया है। तो बहुत अच्छा। आगे अगर हम लोग देखें, हमारा क्या है, यह उनतालीसवां में निम्नलिखित में से कौन सा रिट, रिट आप लोग जानते हैं, चार प्रकार की रिट होती हैं, तो जो है पांच प्रकार के, तो वो जो है अलग-अलग मामलों के लिए जारी किया जाता है। तो रिट लोक अधिकारी मतलब कह रहा है कौन सी रिट किसी लोक अधिकारी जो आधिकारिक कर्तव्यों का पालन करने का आदेश देती है जिसे करने में वह असफल रहा या करने से इनकार कर दिए। तो साथियों आप लोग जानते होंगे तो जो एक बंदी प्रत्यक्षीकरण होती है, इसमें साथियों जो मतलब कि कोई किसी के बंदी बना लिया हो, सरकारी व्यक्ति हो या फिर मतलब चाहे वो निजी व्यक्ति हो, दोनों के लिए होता है ये। और यहाँ पर जो परमादेश होता है साथियों, यह केवल सरकारी व्यक्ति के लिए होता है। तो यानी कोई भी व्यक्ति जो सरकारी पद पर बैठा है वह अपने कर्तव्यों का पालन नहीं किया या करने में असमर्थ है तो उसके विरुद्ध ये जारी किया जाता है। विकल्प नंबर बी हो जाएगा। तो आगे देखें हम लोग चालीस में, चालीस में क्या पूछ रहे हैं, तो संघ लोक सेवा आयोग के संदर्भ में कौन सा कथन सही है UPSC के बारे में, सही उत्तर दीजिए। तो पहला आप लोग देखेंगे संविधान का भाग जो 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 संविधान का चौदह भाग है वह संघ लोक सेवा आयोग से संबंधित है। तो जी ये बात तो बिल्कुल सही है, यह संघ लोक सेवा आयोग यानी UPSC से संबंधित है, इसमें ये बात जो है बिल्कुल सही है। तो तीन अनुच्छेद 315 से लेकर 323 तक इसमें बात किया गया है, 315 से लेकर 323 तक UPSC से संबंधित है ये। और ये दूसरा, ये तो पहला सही हो गया। दूसरा कह रहा है कि संविधान के अनुसार संघ लोक सेवा आयोग सदस्यों की संख्या अध्यक्ष सहित 9 से 11 निर्धारित की गई। साथियों ये बात गलत है, इसकी संविधान में चर्चा ही नहीं किया गया है कि कितने सदस्य होंगे। हालांकि UPSC एक संवैधानिक निकाय है, इसकी संविधान में चर्चा है, लेकिन संविधान में ये चर्चा नहीं है कि इसमें कितने, इसकी बॉडी जो है कितने मेंबर की होगी, यह राष्ट्रपति के ऊपर तय करता है। तो ये बात जो है गलत होगी, केवल एक सही है, विकल्प नंबर बी हो जाएगा आपका। आगे चले हम लोग इकतालीस का देखने। भारत में अल्पसंख्यकों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है, पढ़कर सही उत्तर दे दीजिए। तो आप लोग जानते हैं अनुच्छेद 30 केवल धार्मिक अल्पसंख्यकों को अपनी पसंद के शैक्षणिक संस्थान की स्थापना और प्रशासन करने का अधिकार देता है। साथियों गलत बात, ये केवल नहीं लगाया होता तो सब सही हो जाता, क्योंकि भाषाई और धार्मिक दोनों अल्पसंख्यकों यानी अल्पसंख्यक दो हो सकते हैं, भाषा के तौर पर भी और ये धर्म के तौर पर भी। तो केवल धार्मिक नहीं होगा, भाषाई और धार्मिक दोनों दोनों अल्पसंख्यकों के बारे में बात किया गया है। आप लोग देख लेना अनुच्छेद तीस में, तो ये गलत हो गया। और ये तो दूसरा वाला सही है आपके अनुच्छेद बी पचास जो बी होता है, ये राष्ट्रपति द्वारा भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए एक विशेष अधिकारी नियुक्ति का प्रावधान करता है। यस, ये बात सही है, जो छप्पन में ये किया गया था ऐसा। तो विकल्प नंबर आपका ये बी सही है, केवल इकतालीस का बी हो जाएगा, यही सही है। आगे देखिए हम लोग बयालीस में सत्तानवेवां संविधान संशोधन के बारे में बात कर रहा है। इसके तहत आप लोग जानते हैं यह जो भाग नौ बी जोड़ा गया था इसमें हमारे संविधान में, तो सत्तावन संविधान संशोधन के अधिनियम के कौन सा कथन सही नहीं है सत्तानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम से संबंधित। तो पहला आप लोग जो पढ़ेंगे इसमें, तो पहला वाले में साथियों कह रहा है इसने सहकारी समितियाँ बनाने का अधिकार एक उचित अधिकार बना दिया। यस, इसने ये नौ बी जोड़ा है। यस, ये मैंने पहले बताया, संविधान में एक नया जो है डीपीएसपी यानी निदेशक तत्व जोड़ा गया। वो निदेशक तत्व आप लोग जानते हैं साथियों, संविधान में जो एक नया निदेशक तत्व जोड़ा गया था वो तिरालीस बी था, तिरालीस बी यानी इसी संविधान संशोधन के तहत। तो विकल्प नंबर सब के सब सही हैं, डी आपका उत्तर हो जाएगा। तिरालीस बी आप लोग जानते हैं, ये गांधीवादी सिद्धांत है सहकारी समितियों से संबंधित, तो सब सही है यहाँ सत्तानवेवां संविधान संशोधन से। तिरालीस में आपसे क्या पूछ रहे हैं, बयालीसवां संविधान संशोधन के माध्यम से शिक्षा को राज्य की समवर्ती सूची में स्थानांतरित कर दिया गया। यानी जो अभी मैंने बताया शिक्षा जो है वो समवर्ती सूची का विषय है, उस पर राज्य और केंद्र दोनों कानून बनाते हैं, तो ये बात तो सच है, लेकिन कह रहा है कि यह बयालीसवां संविधान संशोधन के माध्यम से ऐसा किया गया। जी, ऐसा ही किया गया। छियासीवां संविधान संशोधन के माध्यम से बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य मौलिक शिक्षा देने का अधिकार हुआ। यस, अनुच्छेद इक्कीस ए इसी में जोड़ा गया था, तो यानी दोनों के दोनों सही हैं। तिरालीस का हमारा जो उत्तर होना चाहिए वो सी हो जाएगा, दोनों सही है। तो यहाँ पर दिया है हमें मुख्यमंत्री के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है। तो मुख्यमंत्री के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है, आप लोग ये पूछ रहा है, जो सही नहीं है उसी को बताना है। तो पहला आप लोग जो पढ़ेंगे तो अनुच्छेद एक में राज्य के राज्यपाल द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति का प्रावधान है। यस, ये तो सही है। जो व्यक्ति राज्य विधानमंडल का सदस्य नहीं है उसे राज्य का मुख्यमंत्री नहीं नियुक्त किया जा सकता। साथियों गलत बात, यही तो गलत है और गलत ही आपका उत्तर पूछ रहा है कौन सा गलत है, यही, क्योंकि कोई भी व्यक्ति अगर वह राज्य विधानमंडल का सदस्य नहीं है तो उसे मुख्यमंत्री नियुक्त किया जा सकता है, चाहे कोई भी मंत्री हो उसे मंत्री बनाया जा सकता है, मुख्यमंत्री या कोई भी मंत्री, लेकिन वो छह महीने तक केवल, यानी छह महीने के अंदर उसे सदस्यता लेनी होगी। अगर छह महीने बाद ऐसा नहीं करता है तो वह डिस्क्वालीफाइड हो जाएगा। तो विकल्प नंबर बी यानी छह महीने तक वो बिना सदस्य के वो मंत्री बन सकता है।
आगे देखें हम लोग पैंतालीस में नगर निगम के संदर्भ में दो कथन है, दोनों कथनों को पढ़कर सही उत्तर देना है। वे संबंधित राज्य विधानमंडलों के एक अधिनियम द्वारा राज्यों में स्थापित किए जाते हैं। तो यस, वो राज्य के विधानमंडल के द्वारा इनका कानून बनता है और इस हिसाब से ये चलते हैं, ये तो सही है। महापौर निगम का मुख्य कार्यकारी प्राधिकारी होता है, जैसे गांव पंचायत होती है ऐसे ये जो शहरों में होता है ये। तो नगर निगम इसमें जानते हैं, उत्तर प्रदेश की बात किया जाए तो सत्रह हैं, एक और बन गया है नया तो अठारह इसमें हो गए हैं कुल। तो यहाँ दोनों बातें सही हैं हमारा, पैंतालीस के में संदर्भ में दोनों बातें सही है हमारी, सी उत्तर हो जाएगा। आगे देखें हम लोग अगर छियालीस, तो डीपीएसपी यानी राज्य के नीति निर्देशक तत्व के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है वही बताना है। तो चलें साथियों, हमारे आंख के सामने धूल झोंक रहा है, पड़ गया हमारी नजर, कह रहा है भाग पांच में है साथियों, भाग चार में है ये, भाग चार में छत्तीस से इक्यावन के मध्य इसमें दिया गया है ना, तो यही गलत हो गया, तो यही आपका उत्तर होगा। यानी ये तीनों सही हैं अपने अपने जगह पर, गलत उत्तर पूछा तो गलत कथन यही है केवल, तो यही यही गलत कथन है, चार कथनों में से यही कथन गलत है, बाकी ये तीनों सही थे। सैंतालीस में, तो सैंतालीस में क्या पूछ रहे हैं, तो इसमें संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची के संदर्भ में पंचायतों, पंचायत के दायरे में रखती है। तो आप लोग जानते हैं संविधान जो ग्यारहवीं सूची है जो पंचायतों से संबंधित है, तो पंचायतों को जानते हैं उसमें उनतीस विषय दिए गए थे, तो पंचायतों संबंधित कौन सा उसमें मतलब किसे पंचायत के दायरे में रखती है, तो साथियों कृषि भी पंचायत के दायरे में है, खादी ग्राम उद्योग यानी जो कुटीर उद्योग होता है ये भी है, मलिन बस्ती सुधार एवं उन्नयन साथियों ये नहीं है, ये तो शहरों से संबंधित हो गया, पंचायतों में नहीं है ये। और सार्वजनिक वितरण प्रणाली, सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी ये जो <coughs> पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम ये भी है, जो राशन वगैरह बंटती है ये तो है। तो यानी तीन नहीं होना चाहिए उत्तर में, ये नहीं होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए, और इसका मतलब और बाकी सब सही है, तो सी वाला आपका उत्तर हो जाएगा। सैंतालीस का कौन हो जाएगा आपका उत्तर, सैंतालीस का सी हो जाएगा। आगे चलें, अड़तालीस देख लेते हैं हम लोग। अड़तालीस में साथियों कथन कारण वाला सवाल दे दिया है, बहुत ही लाजवाब, ऐसे ही सवाल बहुत सारे पूछे जाते हैं। करा है अल्पसंख्यक आयोग एक संवैधानिक संस्था है, साथियों नहीं, ये गैर संवैधानिक संस्था है, तो ये गलत हो गया आपका। तो अल्पसंख्यक आयोग जो है यह जो है यह गैर संवैधानिक संस्था है। और अगला जो है ये नहीं साथियों, ये संवैधानिक संस्था है अल्पसंख्यक आयोग।
तो यह एक संवैधानिक संस्था है, यह साथियों गलती हो गया मुझसे, यह संवैधानिक संस्था है। अल्पसंख्यक शब्द का संविधान में कहीं परिभाषित नहीं किया गया, ये बात सही है। तो लेकिन यह इसको सही से एक्सप्लेन नहीं कर पाया, इसका मतलब ये सही होगा, ए और आर दोनों सत्य हैं, आर ए की सही व्याख्या नहीं कर रहा है। तो जस 48 का हमारा बी हो जाएगा, संवैधानिक निकाय है यानी इसकी संविधान में चर्चा है। तो आगे देखें हम उनचास में अगर देखते हैं, संविधान बयालीसवें संविधान संशोधन, भारतीय संविधान के बयालीसवां संविधान संशोधन में से कौन से सिद्धांत जोड़े गए थे? तो कौन से कौन से सिद्धांत बयालीसवां संविधान संशोधन में जोड़े गए थे उसे ही हमें बताना है साथियों। तो देखें, सहकारी समितियों का स्वैच्छिक कामकाज जो होता है साथियों, तो ये जो होता है ये तो जो है सत्तानवेवां संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया था, ये तो नहीं जोड़ा गया था, इतना तो कंफर्म है। ये सत्तानवेवां संविधान संशोधन के माध्यम से जो है जोड़ा गया था ये, तो 2011 में ये तो नहीं है। यानी और निःशुल्क कानूनी सहायता, उद्योगों में प्रबंधन भागीदारी, वन्य जीव सुरक्षा, यस, ये तीनों जो है हैं। तो विकल्प नंबर आपका जो सही होना चाहिए वो सी हो जाएगा। यही तीनों हैं, इन तीनों को जो है बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के माध्यम से जोड़ा गया था। आगे देखें हम लोग, तो यहाँ पर क्या दिया है पचास में, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आयोग के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? कथनों पर विचार करें और हमें बताना है कौन सा सही है। तो कौन सा सही है ध्यान दीजिए, कह रहा है एस सी एस टी के लिए राष्ट्रीय आयोग की स्थापना 1990 में संविधान तीन सौ तिरासी के तहत किया गया था। साथियों गलत बात, 190 में तो सॉरी 1990 में तो किया गया था, लेकिन साथियों आपसे हल्का सा उल्टा कर दिया, सोचो 338 होता है, यही 38 को तिरासी बना दिया कि बच्चे कंफ्यूज हो जाएं, तो यही है, तो ये गलत हो गया, तीन सौ तिरासी नहीं तीन सौ अड़तीस होगा। और एटी नाइन्थ यानी नवासीवां संविधान संशोधन 2003 के बाद इसे दो आयोगों में विभाजित कर दिया गया, यानी एससी आयोग अलग कर दिया गया और राष्ट्रीय एसटी आयोग अलग कर दिया गया। तो ये सही है दूसरा, तो केवल दो हो जाएगा आपका उत्तर। इक्यावन में, इक्यावन में साथियों जो आपसे पूछ रहा है किसने टिप्पणी किया था कि संविधान भारत का सर्वोच्च न्यायालय यानी भारत का जो सुप्रीम कोर्ट है वह पास के यानी पड़ोस में जो है न्यायालय के पास दुनिया के किसी भी हिस्से के किसी भी सर्वोच्च न्यायालय की तुलना में सबसे मतलब अधिक शक्तिशाली है। यानी अपना जो भारतीय सुप्रीम कोर्ट है यह अन्य देशों की तुलना में बहुत ही शक्तिशाली है, किसने कहा था? तो ए के ए ने कहा था, अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर ने। तो विकल्प नंबर सी हो जाएगा इक्यावन का सी।
बावन में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है उसे हमें बता देना है। कह रहा है कि अनुच्छेद पंद्रह जाति, धर्म और जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव समाप्त करता है। यह साथियों बिल्कुल सही, और हमें पता लग गया सही है तो यही सही है। और हमें जब क्लियर होगा कि यही सही है, इसका मतलब ये तीनों गलत होंगे, ये तीनों गलत होंगे साथियों, क्योंकि ये तो ये अनुसूचित जातियों के धार्मिक स्थानों के भेदभाव यानी धार्मिक स्थान इसमें है ही नहीं मामला, ये भी नहीं है। और ये ये तो जो है नीति निषेध सिद्धांत नहीं, यहाँ मौलिक अधिकार के बारे में बात करता है। आपातकाल जब लगती है तो मौलिक अधिकार प्रभावित करता है, तो ये भी सही नहीं है। तो सब गलत हैं, ये वाला केवल सही है। आगे देखें तिरपन में क्या कह रहे हैं, तो तिरपन में साथियों एक तरफ कथन एक तरफ कारण, हमें बताना है कौन सा सही है। तो उच्च न्यायालय का रिट जो होता है, आप लोग जानते हैं हाई कोर्ट का जो रिट होता है सुप्रीम कोर्ट से ब्रॉड होता है, उससे विस्तृत होता है, क्योंकि साथियों सुप्रीम कोर्ट में आप केवल मौलिक अधिकार से संबंधित रिट डाल सकते हैं और जो है वो हाई कोर्ट में अन्य से भी संबंधित डाल सकते हैं, इसलिए तो ये आपका दोनों बातें सही है, जो मैंने अभी दोनों बातें बताई ये सही है और इसको एक्सप्लेन भी कर रहा है, तो आपका उत्तर सी हो जाएगा। आगे चले हम लोग, देखें सत्ताईस में क्या करा है, आप लोग जानते हैं अनुच्छेद सत्ताईस जो होते हैं ये धर्म की स्वतंत्रता से संबंधित है। सत्ताईस जो है टैक्स से संबंधित, यानी टैक्स धर्म, किसी धर्म को बढ़ाने के लिए आप टैक्स देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा किसी को। तो सत्ताईसवां के संदर्भ में यही कहा गया, इसमें कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को विशेष धर्म को बढ़ावा देने के लिए कोई कर देने के लिए मजबूर नहीं किया जाएगा, यह सही बात है। और इसमें कहा गया है कि पूरी तरह से राज्य निधि से संचालित किसी भी शैक्षणिक संस्थान में कोई भी धार्मिक शिक्षा प्रदान नहीं की जाएगी। तो ये साथियों ये 28 में कहा गया है, 27 में नहीं, तो ये गलत हो गया। आपका जो चौवन का उत्तर होना चाहिए वो केवल जो है एक होगा, तो यानी ए हो जाएगा ये वाला। आगे देखें हम लोग पचपन में, तो इसमें क्या कह रहा है साथियों पचपन वाले में, तो संवैधानिक उपचारों के अधिकार के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। संवैधानिक उपचार के अधिकार आप लोग जानते हैं अनुच्छेद बत्तीस जो है, ये जो है आप अनुच्छेद बत्तीस के तहत ये केंद्र सरकार में दिया गया है और जो है राज्य में जो है दो सौ छब्बीस दिया गया है। तो यदि किसी संवैधानिक यानी जो रिट वाला रिट दायर करने का मामला होता है, इसके तहत आप लोग सुप्रीम कोर्ट में दायर कर सकते हैं। और यहाँ जो पचपन में जो आपसे पूछ रहा है संवैधानिक उपचारों के अधिकार के बारे में कथनों में से कौन सा सही है, तो सही उत्तर को चुनना है। यदि संवैधानिक अधिकार का उल्लंघन होता है तो पीड़ित व्यक्ति सर्वोच्च न्यायालय का दरवाजा खटखटा सकता है। यस, बिल्कुल सही, सर्वोच्च न्यायालय जाने के लिए उसे बत्तीस का सहारा लेना पड़ेगा। अनुच्छेद बत्तीस संविधान की मूल संरचना का हिस्सा नहीं है। मेरे भाई मूल संरचना का ही है, इसे बाद में नहीं जोड़ा गया है, तो ये बात गलत हो गई। तो पचपन का आपका केवल एक सही है, ये वाला। आगे देखें हम लोग छप्पन में, तो छप्पन में आपसे क्या करा है? अभिलेख न्यायालय। अभिलेख न्यायालय के संदर्भ में कौन सा कथन सही है, पढ़कर हमें सही उत्तर देना है। तो चले हम अभिलेख न्यायालय के बारे में जो दोनों कथन दिया है इसको हम लोग पढ़ते हैं और देखते हैं भाई साहब ये क्या दे दिए हैं। तो अभिलेख न्यायालय उच्च न्यायालयों के निर्णय, कार्रवाई और शाश्वत स्मृति गवाही के लिए दर्ज किए जाते हैं। तो साथियों ये जो है ये बात तो सही है, ये जो है ये सही है। न्यायालय को जो है एक मेमोरी के रूप में मेमोराइज करके रखा जाता है जिसका अन्य जगह जो है उपयोग किया जा सकता है। तो ये बात सही है। दूसरा वाला क्या कह रहा है, उच्च न्यायालय को अदालत की अवमानना के लिए साधारण कारावास से दंड करने की शक्ति है। तो यस, ये भी सही है। तो विकल्प नंबर सी यहाँ पर दोनों सही हो जाएंगे, छप्पन का ये दोनों सही है। तो विकल्प नंबर ये आपका सी हो जाना चाहिए। सत्तावन में, सत्तावन में आपको जो दिया है निम्नलिखित में से किस संस्था का नियंत्रक महालेखक परीक्षक यानी कैग द्वारा ऑडिट नहीं किया जाता है। तो किस संस्था का कैग द्वारा ऑडिट नहीं किया जाता है ये बताना है आपसे। तो नगर पालिका साथियों ये इससे संबंधित थोड़ी ना, बाकी सभी से कर सकती है। ये विकल्प नंबर ए यही इसी से संबंधित नहीं किया जाता है, बाकी सबसे किया जाता है। आगे हम लोग अगर देखें तो क्योंकि जो है ये राज्यों के संबंध में ये महालेखाकार परीक्षक होता है, तो ये जो है ये इसी संबंधित है, नगर पालिका से नहीं है। अट्ठावन में देखते हैं तो अट्ठावन में भारत में शास्त्रीय भाषाओं के संदर्भ में कथन दे दिया है, दो कथन, और इनको पढ़कर सही उत्तर देना है। तो शास्त्रीय भाषाओं के संदर्भ में कौन सा बातें सही हैं उसे पढ़कर हमें एक सही उत्तर देना है। उड़िया भारत सरकार द्वारा घोषित राष्ट्रीय भाषा नहीं है। तो साथियों है ये तो उड़िया तो है, इसमें कहाँ नहीं है। तो जो अट्ठावन में ये जो हमारा दिया है तो ये कह रहा है कि कौन सा सही है, तो ये तो वाला हमारा सही नहीं है क्योंकि उड़िया तो है, ऐसा तो नहीं है। तो एक गलत हो गया क्योंकि उड़िया जो है छह जो हमारी जो भाषाएं हैं उनमें से एक उड़िया भी है। तो जो है हमारा ये हो गया, ये तो नहीं होगा। दो वाले में देखते हैं तो शास्त्रीय भाषा घोषित होने का एक लाभ उस भाषा के अध्ययन के लिए उत्कृष्ट केंद्र स्थापित करने के लिए वित्तीय सहायता का प्रावधान हो जाता है। यस, तो दोनों दो ये सही है, एक गलत हो गया, तो केवल हमारा बी सही होगा, यानी केवल दो।
यहाँ देखो साथियों, बंदी प्रत्यक्षीकरण से संबंधित एक कथन एक कथन और दे दिया है। एक कोई व्यक्ति किसी को बंदी बना लिया है, चाहे वो सरकारी हो चाहे निजी, तो दोनों संबंधित है। इसका प्राथमिक उद्देश्य क्या होता है? तो जो व्यक्ति जो हिरासत में लिया हुआ है उससे संबंधित है। तो किसी व्यक्ति के हिरासत की वैधता को चुनौती देना कि आपने जो इसे हिरासत में लिया है क्यों लिया है, उसका आधार क्या है, तो विकल्प नंबर बी सही है। साठ में तो मौलिक अधिकारों के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है, कौन सा गलत है मौलिक अधिकारों के संदर्भ में, तो ये हमें बताना है साथियों कौन सा हमारा गलत है। तो मौलिक अधिकार भारत के संविधान द्वारा संरक्षित और गारंटी युक्त है। यस, मौलिक अधिकार को गारंटी दिया गया है, ये तो सही है, लेकिन गलत पूछ रहा है मौलिक अधिकार पूर्ण नहीं है, तो मौलिक अधिकार जो है अपने आप में पूर्ण नहीं है। यस, ये भी बात सही है। मौलिक अधिकार न्याय योग्य है, यानी मौलिक अधिकार आपका कोई उल्लंघन करता है तो आप न्यायालय का दरवाजा खटखटा सकते हैं। यस, ये भी सही है। संविधान के भाग चार मौलिक अधिकारों संबंधित है, भाग चार नहीं साथियों, भाग तीन मौलिक अधिकारों संबंधित है, बारह से पैंतीस तक। तो यही आपका गलत है, विकल्प नंबर डी गलत है। इकसठ में, तो इकसठ में क्या कहा रहा है, भारत में क्षेत्रीय परिषदों के गठन करते समय निम्नलिखित में से किस कारक पर विचार नहीं किया जाता है? तो किस कारक पर विचार नहीं किया जाता है क्षेत्रीय परिषदों का गठन करते समय? राज्य का आर्थिक विकास, तो यह नहीं किया जाता है। और बाकी नदी प्रणालियां, उसके संचार साधन, सांस्कृतिक भाषाई समानता, आर्थिक विकास, सुरक्षा, कानून व्यवस्था, ये सब होते हैं। विकल्प नंबर ए यही आपका उत्तर हो जाएगा। तो आगे चले हम लोग देखते हैं बासठ में क्या है, भारत के संविधान के किस भाग में आपातकालीन प्रावधान उल्लेख है? तो साथियों आपातकालीन प्रावधान साथियों अठारह में है। कहाँ अठारह है? विकल्प नंबर ए बासठ ए हो जाएगा। इसी में आपातकाल संबंधी प्रावधान है। आपातकाल संबंधित प्रावधान तीन सौ बावन से तीन सौ साठ दिया गया है, ये अठारह वाले में। तिरसठ में क्या है, राज्यपाल की सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी जिसका प्रमुख मुख्यमंत्री होगा। इसी तरह से प्रधानमंत्री वाला भी है केंद्र में, जिसका उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है, यानी ये बात किस अनुच्छेद में कहा गया है इसे हमें बताना है, ये बात किसमें। तो आप लोग जानते हैं अनुच्छेद एक सौ बावन विकल्प नंबर बी जो होता है यही है। तो ये जो है ये तो नहीं होगा, ये बावन में नहीं, ये तिरसठ में कहा गया है, सॉरी मैंने गलत कर दिया। ये तिरसठ में कहा गया है कि यह तिरसठ में कहा गया है कि जैसे मतलब केंद्र में होता है पचहत्तर में होता है, उसी तरह से ये एक सौ तिरसठ में है।
<clears throat> आगे चले हम लोग देखते हैं क्या है हमारा अगला प्रश्न चौसठ में। जी वी के राव समिति के अनुसार पंचायती राज संस्थाओं का वर्णन किस प्रकार किया गया था? तो किस प्रकार किया गया था? तो भ्रष्टाचार, ये ग्रामीण विकास के आधार पर, जड़हीन घास के आधार पर, भ्रष्टाचार के केंद्र, शहरी प्रभाव का प्रतीक। तो साथियों जड़हीन घास के आधार पर किया गया था। तो जी, जो जीबी के राव समिति है अपने आकलन के अनुसार पंचायती राज संस्थाओं को जड़हीन घास बताया के रूप में वर्णित किया था और कहा कि उनकी अप्रभावीता और ग्रामीण शासन के विकास के गहरे प्रभाव की कमी को उजागर करेगी। तो यही है, विकल्प नंबर बी हो जाएगा। पंद्रह पैंसठ में किसके अनुसार भारत में उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति आयु जो है साठ से बासठ कर दी गई। ये साठ से बासठ आप लोग जानते हैं, यह हाई कोर्ट के मामले में है। तो यह किस संविधान संशोधन के माध्यम से दो साल बढ़ाया गया था, इसके बारे में पूछ रहे हैं। तो एक सौ तिरसठवां का पंद्रहवां संविधान संशोधन अधिनियम, यानी पंद्रहवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ के माध्यम से ऐसा किया गया था, साठ से बासठ किया गया। छाछठ देख लें, किस अधिनियम द्वारा भारत के संविधान में न्यायालयों की एकल प्रणाली को अपनाने के मुख्य रूप से रूपरेखा दी गई? तो किस अधिनियम के द्वारा भारत के संविधान के न्यायालयों में एकल प्रणाली को अपनाने की मुख्य भूमिका दी गई? तो साथियों आप लोग जानते हैं पैंतीस, ये पैंतीस से लिया गया है, भारत शासन अधिनियम 1935 से लिया गया है, जो एकीकृत न्याय प्रणाली अपने भारत में, यानी सर्व सबसे ऊपर सुप्रीम कोर्ट ही होगा और इसके नीचे सारी कोर्टें होंगी, किसी पर भी अपना हक जमा सकता है, अपना निर्णय दे सकता है, यानी किसी को भी निर्णय पलट सकता है। तो सड़सठ में क्या है, मुख्यमंत्री के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो वह राज्यपाल के मंत्रियों की नियुक्ति की सिफारिश कर सकते हैं, वह राज्यपाल को जो यस जैसे प्रधानमंत्री करते हैं वैसे ये भी है, सही बात है। मुख्यमंत्री के इस्तीफे या मृत्यु के से मंत्रिपरिषद स्वतः ही भंग हो जाती है, तो यस विकल्प नंबर सी हो जाएगा हमारा। तो मंत्रिपरिषद भंग हो जाती, फिर से मंत्रिपरिषद बनाना पड़ता है। तो आगे देखें हम लोग अड़सठ में क्या है, भारत के संविधान के तहत नागालैंड राज्य के तुएनसांग जिले की शांति, प्रगति और अच्छी सरकार के लिए निम्नलिखित में से किसके तहत नियम बनाए जा सकते हैं? तो किसके तहत नियम बनाए जा सकते हैं? तीन सौ इकहत्तर, विकल्प नंबर ए।
तो निम्नलिखित में से किसके अनुसार संवैधानिक शक्तियों की दृष्टि से भारत के प्रधानमंत्री की तुलना राष्ट्रपति के बजाय अमेरिका के राष्ट्रपति से की जानी चाहिए? तो यह जो है किसके अनुसार ये बातें लिखी गई है? भारत के प्रधानमंत्री की तुलना अमेरिका के राष्ट्रपति से किया जाना चाहिए, यानी अमेरिका के राष्ट्रपति की अगर तुलना आप करना चाहेंगे तो भारत के राष्ट्रपति से नहीं बल्कि भारत के प्रधानमंत्री से करता सकते हैं, कर सकते हैं, क्योंकि वो भी कार्यपालिका का सबसे प्रमुख, सबसे ताकतवर है। और यहाँ पर ये तो ये जो बात लिखी गई है ये किसने कहा था ऐसा? तो ये कहा था ये अंबेडकर जी ने, विकल्प नंबर बी हो जाएगा। सत्तर में क्या है? सिक्किम राज्य को किस संविधान संशोधन के माध्यम से उत्तर पूर्वी परिषद सदस्य के रूप में शामिल किया गया था? तो साथियों यह जो है सिक्किम के जो शामिल किया गया था उत्तर पूर्वी परिषद सदस्य के रूप में, यानी नॉर्थ ईस्ट में उसे जो शामिल किया गया था, तो किस संविधान संशोधन के तहत किया गया था? तो ये किया गया था ये उत्तर पूर्वी परिषद संशोधन 2002 के माध्यम से। यह विकल्प नंबर बी हो जाएगा। तो साथियों हम लोगों ने आधा क्वेश्चन देख लिया, सत्तर क्वेश्चन हमारे हो गए, और बाकी के जो आधा क्वेश्चन है उसको हम लोग वीडियो के पार्ट टू में देखेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा ना हो जाए, इससे थोड़ा सा हमारे समस्या होगी बनाने में, अपलोड करने में, आपको भी देखने में होगी। तो अच्छे से सब इसी के जस्ट बाद हम अपलोड करेंगे, तो ये सेकंड पार्ट आप लोग इसका देखने को मिल जाएगा। तो हम लोग साथियों मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में एक बेहतरीन एनर्जी के साथ, एक से बढ़कर एक क्वेश्चन होंगे इसी तरह से। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट इसी Test Series के लिए। धन्यवाद।